आज का टॉपिक है pathway of the sperm. Pathway of the sperm में स्पर्म कहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है? semniferoustubules में। Then ये semniferoustubules से ये कहाँ जा रहा है? ट्यूबली रेक्टी में। Then ट्यूबली रेक्टी से ये जाएगा वाया रेटी टेस्टिस वासा इफ्रेंसिया में। वासा इफ्रेंसिया तक ये आपको टेस्टिस के अंदर रहता है, ठीक है। अब ये क्या हुआ, टेस्टिस के बाहर यानी टेस्टिस को छोड़ के ये स्क्रोटम में आया है, ठीक है। स्क्रोटम में ये एपिडाइडेमिस, then वासा डिफरेंसिया में। अब वासा डिफरेंसिया अब स्क्रोटम का में भी पार्ट है और एब्डोमेन में भी पार्ट है। तो ये जो है आपको स्क्रोटम से एब्डोमेन के पार्ट में ये किसके थ्रू जा रहा है, कौन सा कैनाल है, तो वाया इंग्विनल कैनाल है, ठीक है, थ्रू स्पर्मेटिक कॉर्ड। अब वासा डिफरेंसेस जो एब्डोमेन कैविटी में वो यूरिनरी ब्लैडर में लूप के रूप में, ठीक है। अब यहाँ से ये जाएगा सेमिनल वेसिकल्स के डक्ट में, तो डक्ट में क्या है, एम्प्यूला, then ejaculatory duct, ठीक। अब ये यूरेथ्रा से यूरेथ्रल मीटस, अब यहाँ से सीमेन का इजैकुलेट हो जाएगा। अगर सीमेन वेजाइना में जाता है तो उसको कहते हैं insemination, और अगर वेजाइना में नहीं जाता है तो इसको हम लोग कहते हैं मास्टरबेशन या फिर nightfall. यहाँ पे मेल जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको एक न एक बार कंफ्यूजन या मिसकंसेप्शन होता है मास्टरबेटिंग एंड nightfall में, तो इससे नहीं कुछ घबराने वाली बात है। और अगर आप चाहते हैं इस मिसकंसेप्शन जो आप यूट्यूब चैनल या अपने फ्रेंड सर्किल में डिस्कस करते हैं और अपने मन गढ़ंत कहानियाँ इसमें डेवलप करना स्टार्ट कर देते हैं, तो अगर आप चाहते हैं इसमें डिटेल में जानने का कि आखिर होता क्या है, उससे क्या चीज़ हो सकता है, तो अभी ही कमेंट बॉक्स में आप लिख दीजिए, तो मैं इस पर एक नेक्स्ट वीडियो डेवलप कर दूंगा। अब हम बात करते हैं अगर नीट के एग्ज़ाम में क्वेश्चंस की, तो नीट के एग्ज़ाम में पहला क्वेश्चन इस पे आया था, नीट 2019 में क्वेश्चन पूछा है कि select the correct sequence for the transport of sperm cell in male reproductive system, जिसके ऑप्शंस आपने देखे होंगे। तो अभी हम लोग ने पढ़ा था कि स्पर्म का कैसे जा रहा है, तो seminiferous tubule, then rete testis, then vasa efferentia, then epididymis, then vasa deferens, ejaculatory duct, urethra and urethral meatus. तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी। और अगर हम बात करें एक बार और इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है आपको नीट 2016 में, which of the following depict the correct pathway of transport of the sperm, तो वही rete testis, efferentia duct, epididymis and vasa deferentia, यानी ऑप्शन नंबर ए ही इसका करेक्ट है। अभी तक आप वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट नीचे सब्सक्राइब का बटन है और इस वीडियो पे लाइक करना ना भूलें अगर वीडियो पसंद आए।